हेलो एवरीवन, मैं हूँ डॉक्टर स्वर्णा और आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel doctor Swarna's homeopathy में। sinusitis ये एक ऐसी समस्या है जो आप लगभग हर एक घर में पाएंगे। हर एक दूसरे दिन पेशेंट्स लगातार छींके की समस्या लेके आते हैं, हेडेक की समस्या लेके आते हैं, नाक में ब्लॉकेज हो जाना, नाक बंद हो जाना, इसके समस्या लेके आते हैं। तो चलिए जानते हैं ये प्रॉब्लम असल में क्या है, ये क्यों होते हैं, इसकी वजह से क्या क्या सिम्टम्स होते हैं और homeopathy से हम इसका ट्रीटमेंट कैसे कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं sinusitis होता क्या है। हमारे नाक के अराउंड जो कैविटीज़ होते हैं, जिन्हें sinuses बोलते हैं, वो अगर इन्फ्लेम हो जाए, सूज जाए, तो उस कंडीशन को sinusitis बोलते हैं। Total four pair of sinuses होते हैं। यहाँ फोरहेड पे फ्रंटल साइनस होता है, यहाँ पे इथमॉइड साइनस होता है, यहाँ पे चिकबोन के अराउंड मैक्सिलरी साइनस होता है और यहाँ पे स्फिनॉइड साइनस होता है। ये अगर इन्फ्लेम हो जाए, इनमें अगर इन्फेक्शन हो जाए, तब हमें sinusitis की प्रॉब्लम हो सकती है। अब इसके वजह से हमें क्या क्या सिम्टम्स दिखाई देंगे। runnynose रहेगा, कंस्टेंट छींके आएंगे, नाक में ब्लॉकेज हो जाएगा, नाक बंद हो जाएगा, नाक के अंदर मांस बढ़ जाएंगे, हेडेक होगा और फेशियल पेन भी हो सकता है। कुछ कंडीशंस में नाक के अंदर मांस बढ़ जाने की वजह से हमें सर्जरी करने की भी नौबत आ सकती है। तो चलिए जानते हैं कुछ homeopathy मेडिसिन्स के बारे में जिनसे हम ये sinusitis की प्रॉब्लम ठीक कर सकते हैं। हमारी सबसे पहली मेडिसिन है केलीबाइक्रोम। इसमें क्या होता है, आपका जो mucous होता है वो बहुत स्टिकी होता है और जब mucous निकलेगा तो ऐसा लगेगा कि कुछ स्टिकी तार जैसा निकल रहा है, जैसे थ्रेड जैसा, लंबा थ्रेड जैसा निकलेगा और डिस्चार्ज बहुत ही कम होगा, जिसकी वजह से हमारे सर के पीछे से लेके यहाँ सामने तक दर्द रहेगा। केलीबाइक्रोम आपको थर्टीथ पोटेंसी में यूज़ करनी है, दो दो बूंद करके एक चम्मच पानी में दिन में दो बार। नेक्स्ट मेडिसिन है पल्सेटिला। पल्सेटिला आपको तब देनी है जब आपकी mucous बहुत येलो हो गई हो और सुबह के टाइम डिस्चार्ज बहुत ज़्यादा हो रहे हो और शाम के टाइम नाक बंद हो गई हो। पल्सेटिला आपको थर्टीथ पोटेंसी में यूज़ करनी है, दो दो बूंद करके दिन में तीन बार। नेक्स्ट मेडिसिन है नेट्राम्यूर। पहले दो से तीन दिन तक बहुत डिस्चार्जेस होंगे, फिर अचानक से नाक बंद पड़ जाएगा, जिसकी वजह से पेशेंट ठीक से सांस नहीं ले पाएंगे। ठीक से केस लेने से पता चलेगा कि पेशेंट को धूप में जाने से हेडेक की प्रॉब्लम होती है।
अगर ये सब सिम्टम मिले तो आपको नेट्राम्यूर थर्टी का इस्तेमाल करनी है, दो दो बूंद करके दिन में दो बार। नेक्स्ट मेडिसिन है लिम्ना माइनर। nasalpolyp के केसेस में लिम्ना माइनर एक बहुत ही बेहतरीन रेमेडी माना जाता है। नाक के अंदर मांस बढ़ जाएंगे, सांस लेने में तकलीफ होगा, सूंघने की एबिलिटी ख़त्म हो जाती है और जो mucous होता है वो क्रस्ट या फिर पस फॉर्म में निकलेंगे। लिम्ना माइनर भी आपको थर्टीथ पोटेंसी में यूज़ करनी है, एक चम्मच पानी में दो दो बूंद करके दिन में दो बार। नेक्स्ट मेडिसिन है सिम्ब्यूकस नाइग्रा। आपका नाक एकदम कम्प्लीटली बंद पड़ जाएगा, नाक ड्राई हो जाएगा, बच्चे ठीक से सांस नहीं ले पाएंगे। रात को सोने के बाद बच्चे अचानक से उठ जाएंगे क्योंकि उनका नाक बंद हो गई है और वो ठीक से सांस नहीं ले पा रहे हैं। बच्चे सांस अंदर ले सकते हैं पर बाहर उन्हें छोड़ने में तकलीफ़ होती है। सिम्ब्यूकस नाइग्रा आपको मदर टिंचर फॉर्म में यूज़ करनी है, एक आधे कप पानी में दस बूंद करके दिन में तीन बार। एक लास्ट मदर टिंचर है जिसका नाम है हाइड्रेस्टिस। आपका mucous जब एकदम थिक बन जाए और टाइट बन जाए, साथ में आपको sinusitis की प्रॉब्लम बार बार रिपीट हो, तो उस कंडीशन में आपको हाइड्रेस्टिस मदर टिंचर का इस्तेमाल करनी है। हाइड्रेस्टिस आपको दस दस बूंद करके एक आधे कप पानी में दिन में तीन बार करके इस्तेमाल करनी है। तो ये थे कुछ इन्फॉर्मेशन sinusitis के बारे में और उसके होम्योपैथिक रेमेडीज़ के बारे में। आशा करती हूँ आपको ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और साथ में मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करिए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में।